तो आओ लोग, आप लोगों की भारी डिमांड पर रॉबर्ट रिवेलियन पर आज बात करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले thank you सभी को। game of thrones universe के लिए आप लोगों का प्यार अनबीटेबल है, अनमैचेबल है, जिसका अभी ट्रेंड भी नहीं चल रहा है और आप लोग इस यूनिवर्स से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन छोड़ना नहीं चाहते और आप लोगों का यही सपोर्ट बना रहेगा तो मेरा वादा है game of thrones universe की एक एक छोटी सी छोटी डिटेल मैं आपको जरूर डिलीवर करूंगा, डेफिनेटली। चलो शुरू करते हैं बाबा लोग। टारगेरियंस के लाइफ में हैरन हॉल ने हर बार की रोल प्ले किया है। अगर इनका परचम लहराया है तो हैरन हॉल से ही और इनका डाउनफॉल भी यहीं से हुआ। कैसे? जब एगोन दी कॉन्करर के समय हैरन हॉल घुटने नहीं टेक रहा था तब एगोन ने बलेरियन the black ड्रीड से हैरन हॉल की लंबी लंबी मीनारों और पत्थरों तक को जलाकर पिघला दिया था और पूरे वेस्टरोस में इस मोमेंट के बाद एगोन से सबकी फटने लगी और बाकी लोगों ने भी अपनी आसानी से घुटने टेक दिया, क्योंकि हैरन हॉल का किला अभेद और बहुत ही ऊंचा था। लेकिन एगोन ने इसकी मैया पलोत कर दी और टारगेरियंस का नाश भी यहीं से हुआ जब सभी लॉर्ड ने एक टॉर्नी यानी टूर्नामेंट पर पार्टिसिपेट किया जिसे वॉल्टर when ने आयोजन किया था और सभी को इन्वाइट भी किया, जिसमें एडार्ड स्टार्क यानी नेड स्टार्क अपनी बहन लियाना स्टार्क के साथ मौजूद हुआ। उसी के साथ रेगार अपने बाप एरिस्टू टारगेरियन यानी मैड किंग के साथ प्रेजेंट हुआ। उसके बाद टूर्नामेंट खत्म होने के बाद Rhaegar Targaryen queen of love and beauty का जो इवेंट था उसे कंप्लीट करना था, जिसमें अपनी क्वीन को यानी अपनी बीवी को उसे ताज पहनाना था, जो उसे एक्चुअल में अपनी अपनी वाइफ डॉर्निस प्रिंसेस एलिया मार्टेल को पहनाना था ये क्राउन। लेकिन उसने आगे बढ़ते हुए, कदम आगे बढ़ाते हुए लियाना स्टार्क को वो ताज पहना दिया और यहाँ से कहानी सब गड़बड़ हो गई। यही एक पॉइंट था जब आगे जाकर रॉबर्ट और भी ज़्यादा उससे आग बबूला हो जाता है और ये चीज़ एडार्ड यानी नेड स्टार्क को भी अच्छी नहीं लगी थी। इस इवेंट के बाद हैरन हॉल के पास से ही रेगार ने लियाना स्टार्क को उठवा लिया था और फरार हो गया। ये बात जब लियाना के बड़े भाई ब्रैंडन स्टार्क को पता चली तो जो रिवररन को जा रहा था कैटली टली से शादी करने के लिए, वो अपनी कुछ साथियों के साथ तुरंत किंग्स लैंडिंग की ओर निकल पड़ता है और रेगार को मारने की धमकी देने लगता है जब वो वहां गेट पर पहुंच जाता है। पर उसे पता नहीं था कि रेगार वहां मौजूद है। यह बात जब मैड किंग यानी एरिस्टू टारगेरियन को पता चली तो उसने उन्हें कैद कर लिया रेगार को मारने की साजिश में। यह खबर इनके बाप लोगों तक भेज दी गई, यानी रिकर्ड स्टार्क को जो शादी की तैयारी कर रहे थे तुरंत किंग्स लैंडिंग को गए, लेकिन मैड किंग ने प्रॉपर ट्रायल ना देते हुए रिकर्ड को फांसी पर लटका दिया ब्रैंडन स्टार्क के सामने ही। और उसके बाद ब्रैंडन ने भी खुदकुशी कर ली क्योंकि इन दोनों की मौत बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड थी। उसके बाद मैड किंग ने जॉन एरिन को रॉबर्ट बराथियन और नेड स्टार्क को भी मारने का आदेश दिया ताकि जड़ से ही दुश्मनी साफ हो जाए। लेकिन जॉन एरिन ने मैड किंग का आदेश मानने की जगह रॉबर्ट और नेड स्टार्क का साथ दिया रेबल करने के लिए और उन्होंने यह निर्णय निकाला और यहां से वॉर स्टार्ट हो जाती है। जो फर्स्ट वॉर लड़ी गई बैटल ऑफ गलटाउन, शुरुआत हुई गलटाउन पर कब्जा करने से जो रॉबर्ट बराथियन ने किया और वहां से अपने बाकी वफादार बैनर्स बैनर्स को यानी अलाई को साथ लेकर दूसरी तरफ नेड स्टार्क नॉर्थ में अपने सारे बैनर्स को इकट्ठा करने लग गए। लेकिन काफी लॉर्ड्स ने रॉबर्ट और नेड स्टार्क का साथ नहीं दिया, उन्होंने क्राउन का साथ देना सही समझा। Then उसके बाद फर्स्ट then उसके बाद बैटल सिचुएट करेगी बैटल ऑफ समर हॉल, और पहली बैटल स्टॉर्मलैंड्स में लड़ी गई रॉबर्ट और बाकी विरोधियों के बीच में, जहां समर हॉल की बैटल को अंजाम दिया गया, जहां रॉबर्ट बराथियन ने लॉर्ड ग्रैंडिसन, लॉर्ड कैफरेन और लॉर्ड फैल को मारा जो साजिश कर रहे थे इसके खिलाफ और ज्वाइन करना चाह रहे थे किंग्स लैंडिंग आर्मी को। उधर स्टॉर्मलैंड पर सारे रिबेलियन को ठंडा करके रॉबर्ट बराथियन नॉर्थ को निकल गया जॉन एरिन और नेड स्टार्क को ज्वाइन करने के लिए। उसके बाद बैटल ऑफ एस्फोर्ड सिचुएट करेगी। जब रॉबर्ट बराथियन स्टॉर्म एंड से निकला तब अपने भाई स्टैनिस बराथियन को राज्य की देखरेख के लिए वो सत्ता सौंप के आया और नॉर्थ जाते वक्त उसका मुकाबला एस्फोर्ड में रेंडल टार्ली से हुआ और रेंडल टार्ली क्राउन का बहुत बड़ा लॉयल अलाई था। रेंडल टार्ली अगर आपको पता हो, तुम्हें याद हो तो अपने सैमुअल टार्ली का पप्पा जिसे डेनिस टारगेरियन ने जला दिया था, और लॉर्ड टार्ली और लॉर्ड मेस टायरल दोनों की सेना मिलकर रॉबर्ट की सेना को लगभग हरा ही डालते हैं हरा ही डालते हैं, जिसमें रॉबर्ट का बड़ा अलाई लॉर्ड कैडरिन का सर काट दिया था रेंडल टार्ली ने और मैड किंग को भेजा उसके बाद। लेकिन वहां से रॉबर्ट बराथियन जैसे तैसे सरवाइव कर गया और जॉन एरिन और नेड स्टार्क के पास जाने लग गया था, क्योंकि यहाँ कहने को हार मिली रॉबर्ट को, लेकिन इसका कोई ठोस सबूत नहीं है कि सही में ये हारे थे या फिर सरवाइव करे या कुछ भी, ऐसा कुछ पता नहीं है कि रॉबर्ट सही में हारा भी था। लेकिन इस जीत का क्रेडिट लॉर्ड मेस टायरल ने ले लिया और स्टॉर्म एंड्स रॉबर्ट के के महल की ओर चढ़ाई कर दी थी इसने और जाकर घेराबंदी कर दी लगभग एक साल तक, लेकिन कुछ उखाड़ नहीं पाया। स्टॉर्म एंड्स का कुछ ना बिगाड़ पाने पर मैड किंग अपने अलाई लॉर्ड से काफी फ्रस्ट्रेट भी हुआ था और उल्टी सीधी हरकतें करने लगा, तरह तरह के दंड वगैरह देने लगा, मतलब अपना ही नुकसान करने लगा। उसके बाद बैटल ऑफ बेल सिचुएट करी गई और यस, ये सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट था रेबल आर्मी के लिए, क्योंकि यहाँ से उनकी लाइफ में काफ़ी चेंजेस आए। रॉबर्ट जो एस्फोर्ड की लड़ाई के बाद भाग निकला था, जिससे उसकी पूरी सेना ही लगभग खत्म हो चुकी थी, और इसके पीछे मैड किंग का बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट लॉर्ड कैनिंगटन, जो शायद हैंड भी था उसका, वो इसके पीछे पड़ा हुआ था और बुरी तरीके से हालत कर दी थी इसने। और रॉबर्ट स्टोनी सेप्ट नाम की जगह पर जाकर छुप गया। वहां कैनिंगटन की आर्मी ने पूरे शहर पर कब्जा कर लिया, एक एक घर की तलाशी ली, लेकिन रॉबर्ट का ना ढूंढ पाए वो लोग, क्योंकि वहां के लोग रॉबर्ट के लिए काफी मददगार साबित हुए। और उसके बाद यही जगह बैल की सबसे बड़ी लड़ाई साबित हुई, जब नेड स्टार्क रिवर रन के लॉर्ड लॉर्ड हॉस्टर टली के साथ रॉबर्ट का रेस्क्यू करने आए और कैनिंगटन की आर्मी को दौड़ा दौड़ा कर मारा। कैनिंगटन की इस हार के बाद मैड किंग ने उसे मरवा दिया और उसकी सारी उपाधि छीनकर लॉर्ड गाल्टन को दे दिया। लेकिन कैनिंगटन हारने से पहले रेबल आर्मी को काफी हद तक घायल कर गया था और उसने जॉन एरिन के कजिन को भी मार दिया था, हॉस्टर टली को भी लगभग लगभग घायल कर दिया था। मैड किंग का काफी स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट था। बैटल ऑफ बैल के बाद मैड किंग को एहसास होने लगा कि बाजी अब हाथ से निकल चुकी है। रॉबर्ट काफी स्ट्रॉन्ग रेबेलियन है, जिसने उसे डेमन वन ब्लैक फायर की भी रेबेलियन की भी याद दिला दी थी, जो a knight of the seven kingdom के टाइम पर था, यानी सर डंकन the toll के टाइम पर। उसने भी क्राउन की नाक में दम कर दिया था। उसके बाद जॉन एरिन ने हॉस्टर टली की बेटी लेसा से शादी करी और नेड स्टार्क ने कैटलिन से शादी करी, जिन्हें आप जानते हैं my favourite Catelyn Stark.